सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिजिटल प्रोडक्ट के एडवांटेज के बारे में, क्योंकि हमारे पास डिजिटल एंड फिजिकल दोनों टाइप के प्रोडक्ट अवेलेबल रहने वाले हैं और कोई भी बिजनेस करने के लिए, कोई भी बिजनेस को सक्सेसफुल रन करने के लिए हमारे पास प्रोडक्ट होना ज़रूरी है, चाहे वो डिजिटल हो या फिर फिजिकल हो, लेकिन विदाउट प्रोडक्ट कोई भी बिजनेस नहीं होता है। सो हमारे पास दोनों टाइप के प्रोडक्ट अवेलेबल रहने वाले हैं। सो हमें इसके बारे में जानकारी ज़रूर होनी चाहिए कि हमारे जो प्रोडक्ट अवेलेबल रहने वाले हैं डिजिटल या फिजिकल, सो इनके एडवांटेज क्या होते हैं और इनसे बेनिफिट क्या होता है। तो चलिए फ्रेंड, मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट मैं आपको क्लियर करने की कोशिश करूंगा कि हमारे डिजिटल प्रोडक्ट के एडवांटेज क्या होते हैं। सबसे पहली चीज़ मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं कि डिजिटल प्रोडक्ट होता क्या। डिजिटल प्रोडक्ट वो होता है जिसको हम डिजिटली ऑनलाइन इंटरनेट के माध्यम से यूज़ करते हैं और सेल करते हैं। फॉर एग्जांपल यूट्यूब हो गया, व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, मतलब कोई एप्लीकेशन, कोई सॉफ्टवेयर जिसे हम फिजिकली टच नहीं कर सकते, हाथों में हम पकड़ नहीं सकते हैं, वो हमारा होता है डिजिटल प्रोडक्ट, जिसे हम इंटरनेट के माध्यम से ऑनलाइन डिजिटली हम यूज़ करते हैं और सेल करते हैं, वो होता है डिजिटल प्रोडक्ट। चलिए सबसे पहले हम एडवांटेज के बारे में बात करते हैं। पहले पॉइंट है फ्रेंड यहाँ पे नो प्रोडक्ट कास्ट। पहला पॉइंट है नो प्रोडक्ट कास्ट, यानी कि आपको सिर्फ जो डिजिटल प्रोडक्ट होता है उसे सिर्फ एक बार बनाना होता है, सिर्फ और सिर्फ एक बार आप उसे डेवलप कर लेते हैं, एक बार आप उसको आप कंप्लीट बना लेते हैं, उसके बाद दोबारा आपको उस प्रोडक्ट को बनाने की, डेवलप करने की आवश्यकता नहीं होती है। सिर्फ टाइम टू टाइम उसे अपडेट करने की, मेंटेन करते रहने की आवश्यकता होती है। अगर कोई नया फीचर ऐड करना, कोई नया ऑप्शन उसमें ऐड करना, देन उसे अपडेट करने की आवश्यकता होती है, लेकिन दोबारा कभी भी उस प्रोडक्ट को डेवलप करने की आवश्यकता नहीं होती। सो यहाँ पर जो प्रोडक्ट डेवलपमेंट की कॉस्ट होती है वो बच जाती है और एक बार आप प्रोडक्ट को बनाने के बाद, डेवलप करने के बाद उसी प्रोडक्ट को आप मल्टीपल मल्टीपल बार, मतलब कितने भी कस्टमर्स को, कितने भी यूज़र को उस प्रोडक्ट को आप सेल कर सकते हो। सेम प्रोडक्ट को आप कितने भी मल्टीपल कस्टमर को आप सेल कर सकते हो, सिर्फ एक ही प्रोडक्ट आपको बार-बार बनाने की ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ उसको टाइम टू टाइम आने वाले टाइम में उसको टाइम के अनुसार उसको अपडेट करने की आवश्यकता होती है और जो नए फीचर्स या नए ऑप्शन अगर ऐड करने होते हैं तो उससे वहाँ पे मेंटेन करने की आवश्यकता होती है। उसके बाद उसको कोई भी प्रोडक्ट की कॉस्टिंग नहीं लगती है डेवलपमेंट के लिए। उसके बाद सेकेंड पॉइंट है फ्रेंड यहाँ पे नो डिलीवरी कॉस्ट, यानी कि जो डिजिटल प्रोडक्ट होता है उसको हम डिजिटली यूज़ करते हैं और सेल करते हैं। सो इसको किसी के घर पे जाकर डिलीवर करने की आवश्यकता नहीं होती है। सो यहाँ पर इसकी भी कॉस्ट बच जाती है, नो डिलीवरी कॉस्ट। ओके, किसी को घर पे जाके डिलीवर करने की आवश्यकता नहीं होती, उसे हम डिजिटली सेल करते हैं, वो आराम से डिजिटली उसको यूज कर सकता है किसी भी डिजिटल प्रोडक्ट को। थर्ड पॉइंट के बारे में बात करते हैं, हाई कमीशन।
हाई कमीशन इसलिए होता है फ्रेंड क्योंकि जो प्रोडक्ट होता है उसको हम एक बार डेवलपमेंट करते हैं, एक बार कंप्लीट बनाते हैं, उसके बाद उसी प्रोडक्ट को हम बार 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 मल्टीपल कस्टमर को हम सेल करते हैं, राइट। सेम प्रोडक्ट को मैं दूसरा प्रोडक्ट बनाने की ज़रूरत नहीं होती, सेम प्रोडक्ट को हम बार बार मल्टीपल कस्टमर को सेल करते हैं। सो यहाँ पर जो कमीशन होता है वो हाई होता है, बहुत ही ज़्यादा हाई होता है, क्योंकि हमें बार बार बनाने की ज़रूरत नहीं होती है, बार बार पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए जो कमीशन होता है वो बहुत ही हाई होता है। फोर्थ पॉइंट के बारे में बात करते हैं, never run out of stock, यानी कि ये आउट ऑफ स्टॉक नहीं होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्या होता है कि जो फिजिकल प्रोडक्ट होते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आपने 100 फिजिकल प्रोडक्ट की आपने मैन्युफैक्चरिंग की और 100 कस्टमर ने उस 100 प्रोडक्ट को बाय कर लिया, सो आपके पास कोई भी प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है। लेकिन डिजिटल प्रोडक्ट में ऐसा होता है कि 100 कस्टमर बाय करें, 1000 बाय करें या फिर 1 लाख बाय करें, एक ही प्रोडक्ट को जो आपने डिजिटल प्रोडक्ट डेवलप किया है, एक डिजिटल प्रोडक्ट, उसी को आप चाहे 1000 लोगों को सेल करो या फिर 1 लाख लोगों को सेल करो, वही प्रोडक्ट आप सेल कर सकते हो। सो फ्रेंड, डिजिटल प्रोडक्ट में ये बहुत बड़ा बेनिफिट होता है। फिजिकल प्रोडक्ट में क्या होता है, अगर 100 प्रोडक्ट आपके पास अवेलेबल है, 100 कस्टमर ने बाय कर लिया, सो आपके पास खत्म, आपको दोबारा मैन्युफैक्चर करना होगा उस प्रोडक्ट को, तभी आप दूसरे कस्टमर को सेल कर सकते हो। बट डिजिटल प्रोडक्ट में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, उसी प्रोडक्ट को, सेम प्रोडक्ट को आप कितने भी कस्टमर को मल्टीपल टाइम सेल कर सकते हो डिजिटली। ये बहुत बड़ा बेनिफिट है। फिफ्थ पॉइंट के बारे में बात करते हैं, नो स्टोरेज, यानी कि डिजिटल प्रोडक्ट के लिए आपको किसी भी स्टोरेज की आवश्यकता नहीं होती, किसी भी दुकान की आवश्यकता नहीं होती, यानी कि उसको रखने के लिए कोई भी स्टोरेज की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि वो डिजिटली सेल होता है और डिजिटली उसको हम यूज़ करते हैं, तो उसके लिए किसी घर की, किसी कारखाने की, किसी दुकान की, मतलब कोई भी स्टोरेज की आवश्यकता नहीं होती है किसी भी डिजिटल प्रोडक्ट के लिए। सिक्स्थ पॉइंट के बारे में बात करते हैं, सेल एनीवेयर, यानी कि एक बार उस प्रोडक्ट को डेवलप होने के बाद उसको आप पूरे दुनिया में, पूरी दुनिया में आप कहीं भी सेल कर सकते हो, किसी भी कस्टमर को आप सेल कर सकते हो, कोई भी उसमें कंडीशन नहीं होता, कहीं भी किसी भी टाइम किसी भी देश में कहीं किसी भी जगह आप उसको सेल कर सकते हो और रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। आप उसको ऑनलाइन डिजिटली भी सेल कर सकते हो, चाहो तो आप उसको फिजिकली लोगों को बता के, लोगों को शेयर करके, लेकिन डिजिटली ही आप शेयर कर सकते हो। सो ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है इसमें। और नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं, सेवन्थ पॉइंट के बारे में बात करते हैं, लो इन्वेस्टमेंट, यानी कि जो डिजिटल प्रोडक्ट होता है उसको हम एक बार बनाते हैं, सो जो कॉस्ट होती है वो बच जाती है। सो लो इन्वेस्टमेंट में हमारा प्रोडक्ट जो डिजिटल प्रोडक्ट होता है वो डेवलप हो जाता है, सो उसको हम मल्टीपल टाइम किसी भी कस्टमर को सेल कर सकते हैं। नेक्स्ट आठवें पॉइंट के बारे में बात करते हैं, पैसिव इनकम, यानी कि जो हमारा डिजिटल प्रोडक्ट होता है उससे हम पैसिव इनकम भी जनरेट करते हैं। फॉर एग्जांपल यूट्यूब हो गया, फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया, सो ये सब क्या है, एक डिजिटल प्रोडक्ट हैं जिसके ऑनर ने इनको सिर्फ एक बार डेवलप किया है, इन प्रोडक्ट को यूट्यूब हो गया, फेसबुक, व्हाट्सअप जो भी हो गया, इनको सिर्फ इनके ऑनर ने एक बार डेवलप किया हुआ, इसके बाद ये इंटरनेट पर डिजिटली लोग इसको यूज़ करते हैं, इसको इस्तेमाल करते हैं। देन इस पर क्या होती है, ट्रैफिक आती है, तो इसके हिसाब से डेली इनको रेवेन्यू जनरेट होता है, पैसिव इनकम, बिना कुछ किए इनके ऑनर को हर मिनट हर सेकेंड रेवेन्यू जनरेट होता है। सो ये होता है हमारा डिजिटल प्रोडक्ट, यानी कि डिजिटल प्रोडक्ट को जब यूज़र कस्टमर यूज़ करता है सो हमें यहाँ पर पैसिव इनकम जनरेट होता रहता है। यानी कि एक बार हम डेवलप करते हैं और उसके बाद उसी प्रोडक्ट को 24 घंटे 24 घंटे वो प्रोडक्ट कोई भी कस्टमर यूज़र उसको यूज कर सकता है, 24 घंटे, उसमें कोई भी टाइम का बाउंडेशन नहीं होता फ्रेंड। नेक्स्ट पॉइंट, नवे पॉइंट के बारे में बात करते हैं, वी कैन अपडेट, यानी कि जो डिजिटल प्रोडक्ट होता है उसको हम कभी भी अपडेट कर सकते हैं, कभी भी उसमें हम नए फीचर, नए ऑप्शन, नई चीज़ों को हम उसमें ऐड कर सकते हैं। सो ये बहुत बड़ा एडवांटेज होता है कि समय के अनुसार, टेक्नोलॉजी के अनुसार हमारा जो भी डिजिटल प्रोडक्ट है उसको हम डेवलप करते रहते हैं, उसको हम अपडेट करते रहते हैं, ताकि कस्टमर्स जो हैं और जो यूजर्स हैं उनको नई नई चीज़ें उसमें मिलती रहें, नए नए फीचर हमारे डिजिटल प्रोडक्ट में मिलते रहें। सो ये बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं, डिजिटली यूज एनीवेयर, यानी कि कहीं भी डिजिटली ऑनलाइन इंटरनेट के माध्यम से कहीं भी किसी भी जगह किसी भी समय आप अपनी इच्छा के अनुसार डिजिटल प्रोडक्ट को यूज कर सकते हो। और इसमें टाइम का कोई भी कंडीशन नहीं होता है कि आप रात में यूज़ करो या फिर दिन में यूज़ करो। इसको आप चौबीस गुणे सेवन जब आप चाहो तब डिजिटल प्रोडक्ट को इंटरनेट के माध्यम से यूज कर सकते हो। सो ये थे फ्रेंड कुछ एडवांटेज डिजिटल प्रोडक्ट के, जो मुझे लगा कि आप सभी के साथ में शेयर करना चाहिए। डिजिटल जो प्रोडक्ट होता है उसको हम एक बार डेवलप करते हैं, उसके बाद सिर्फ उसमें कुछ मेंटेनेंस चार्ज लगते हैं, यानी कि उसको जब हम अपडेट करते हैं सो हमारे जो स्टाफ होते हैं उसमें जो काम करते हैं, वर्किंग करते हैं, सो थोड़ा बहुत मेंटेनेंस चार्ज लगता है, उसके बाद हमें कोई भी उसमें खर्चा नहीं करना पड़ता। सो डिजिटल प्रोडक्ट बहुत ही बहुत यूजफुल होता है किसी भी बिजनेस के लिए। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो टाइम चल रहा है वो डिजिटल टाइम ही चल रहा है, यानी कि धीरे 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 सारी चीज़ें ऑनलाइन होती जा रही है, इंटरनेट के माध्यम से होती जा रही है। तो किसी भी कंपनी में अगर डिजिटल प्रोडक्ट है सो डेफिनेटली वो कंपनी बहुत ज़्यादा ग्रो करने वाली है, क्योंकि आने वाला टाइम पूरा डिजिटल होने वाला है, सारी चीज़ें डिजिटल ऑनलाइन इंटरनेट के माध्यम से ही होने वाली है। सो डिजिटल प्रोडक्ट का होना बहुत बड़ा लाभ है, बहुत बड़ा बेनिफिट है, बहुत बड़ा एडवांटेज है किसी भी कंपनी के लिए फ्रेंड्स। सो ये थे फ्रेंड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव जरूर लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।